यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आज Bollywood की कई फिल्में विवाद के चलते रिलीज नहीं हो पाती। Supreme Court ने कई ऐसी फिल्मों को हरी झंडी दी है जो विवादों में फंसी रही। अब आपको बताते हैं उन 5 फिल्मों के बारे में जिन्हें Supreme Court ने रिलीज कराया। जोधा अकबर। 2008 में आशुतोष गोवारिकर की फिल्म जोधा अकबर को भी कोर्ट से राहत नसीब हुई थी। आरक्षण। अमिताभ बच्चन और दीपिका पादुकोण की फिल्म आरक्षण को मध्य प्रदेश में तो नहीं, लेकिन उत्तर प्रदेश में बैन किया गया था। Supreme Court ने वो बैन हटाते हुए निर्देशक प्रकाश झा को बड़ी राहत दी थी। उड़ता पंजाब। सेंसर चीफ पहलाज निहलानी ने निर्देशक अभिषेक चौबे की फिल्म उड़ता पंजाब को आड़े हाथों लिया था। बड़ी लड़ाई के बाद भी जब कुछ नहीं हुआ तो Supreme Court ने निर्माताओं को राहत दी। इंदु सरकार। मधुर भंडारकर की इंदु सरकार की कहानी इंदिरा गांधी की लगाई इमरजेंसी पर आधारित थी। संजय गांधी की बायोलॉजिकल बेटी होने का दावा करने वाली एक महिला ने इस फिल्म की रिलीज के खिलाफ Supreme Court की शरण ली थी, लेकिन अदालत ने इस दावे को खारिज कर दिया। पद्मावत। ये फिल्म अपने तय वक्त यानी 25 जनवरी पर रिलीज जरूर होगी। पेड प्रीव्यू 24 तारीख की शाम से शुरू हो जाएंगे। फिल्म को गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और हरियाणा में बैन करने की खबर थी, लेकिन निर्माता इस बैन के खिलाफ Supreme Court पहुंचे।